वेल्कम तो माई यूट्यूब चैनल और आज मैं आपको बताने जारही हूँ कि आप अपने वेब पेज को किस तरह से बना सकते हैं तो आज से मैं शुरू करने जारही हूँ हूँ HTML टुटोरियल्स I hope आप इसे उतना ही प्यार देंगे जितना आपने मेरे Excel टॉडल्स को दिया है तो सबसे पहले मैं आज आपको बताऊंगे कि आप अपने वेब पेज का टाइटिल किस तरह से रख सकते हैं www.google.com yahoo.yahoo.yahoo.com इस तरह से और अब अपने वेब पेज का जो बेग्राउंड कलर होता है उसको किस तरह से चेंज कर सकते हैं तो आईए शुरू करते हैं सबसे पहले HTML लगाएए लिखिये हैट टाइटल जो भी टाइटल आप देना चाहते हैं मैं देना चाहते हूं www.moneyball.com आप क्या करेंगे टाइटल फ्लो क्लोज कीजे इसके बाद इसके बाद sdml अब इसे सेव करने के लिए क्या करेंगे फाइल मेन्यू पर जाएंगे सेव पर क्लिक करेंगे जहां पर आप सेव करना चाहते हैं मैं इसे डेक्स्टॉप पर सेव करना चाहते हूं और इसका फाइल का जो भी नेम देना चाहते हूं मैं देती हूं firsttutor.html extension लगाना ना भूले फाइल नेम के साथ .html और आप जहां पर फाइल सेव करना चाहते हैं इसके बाद सेव कर दीजे आप क्या करेंगे आप डेक्स्टॉप पर जाहिए और देखे यह देखे आपका फाइल बन गया है इसको क्लिक कीजे यह देखे यह आपका टाइटल है यहाँ पर आ रहा है www.moneypal.com this is the title of your web page तो अब आप क्या है अब इसी में कलर देना चाते हैं चीक है तो आप इसके बाद क्या कीजे बेग्ग्राउंड को जो कलर देना चाते हैं इसके लिए आप टाइटल यह जो ख्लोज है टाइटल इसके बात में आप बौडी Tag लगाए बौडी BG Color BG Color color stands for background color यह जो है एट्रिब्यूट होता है bg color suppose मैं देना चाहते हूं red ठीक है अब मैं देते हूं this is my first html tutorial program इसके बाद body tag को close कीचेए अब जो है file menu पर जाकर इसे save कर दीचेए फिर से जाएए first tutor पर click कीचे यह रिखिए आपके जो background color है वो red हो गया red की जगह आप कोई और color भी डाल सकते हो यहाँ पर जाए ब्ल्यू इस तरह से आप जो है इसका color चेंज कर सकते हैं आज के लिए इतना ही और प्लीज मेरे रोज के प्रोग्राम के अपडेट के लिए प्लीज मेरा चैनल सब्सक्राइब किजए और प्लीज लाइक करना ना भूले मेरा वीडियो thank you thank you very much